या देशाचे नेते काँग्रेसचे नेते देशाचं भविष्य.
तालियां खड़े होकर एक बार तालियों से स्वागत करें राहुल गांधी, राहुल गांधी, राहुल गांधी।
माननीय राहुल गांधी व्यासपीठावर आलेले आहेत. सर्वप्रथम त्यांचं मी शब्दसुमनाने स्वागत करतो. कैलासवासी खासदार वसंतरावजी चव्हाण यांच्या प्रतिमेला पुष्प अर्पण करतील. मी सर्वांना विनंती करतो की वसंतरावजी चव्हाण साहेबांच्या प्रतिमेला माननीय श्री राहुलजी गांधी यांनी पुष्प अर्पण करावं. आणि यानंतर पुष्प पुष्प राहुल गांधी काँग्रेस पक्षाचा महाविकास आघाडीचा. माननीय श्री राहुलजी गांधी यांचा सत्कार करण्यासाठी मी नांदेड लोकसभेच्या पोटनिवडणुकीचे उमेदवार आदरणीय रवींद्र वसंतराव चव्हाण, जिल्हाध्यक्ष हनुमंतराव पाटील बेटमोगरेकर, बी आर कदम काका, अब्दुल सत्तारजी, दरकजी या सगळ्यांना विनंती करतो की त्याने राहुलजींचा सत्कार करायचा. राहुलजी माननीय वसंतरावजी चव्हाण साहेबांच्या प्रतिमेला पुष्पार्पण करून येत आहेत. आपले लाडके नेते अचानक आपल्याला सोडून गेले आणि माननीय वसंतरावांच्या निधनामुळे पोटनिवडणूक लागली. मी रवींद्र चव्हाण, हनुमंतराव पाटील, अब्दुल सत्तार, बी आर कदम, दरकजी यांना विनंती करतो की त्यांनी माननीय राहुलजी गांधी यांचा सत्कार करावा. सत्कारामध्ये पवित्र गुरुद्वाराची प्रतिमा त्यांना देण्यात यावी. खादीचा सुतिहार, शाल, श्रीफळ देऊन या देशाच्या नेत्याचा सत्कार होतोय. मी सर्व विचारपीठाला, व्यासपीठाला विनंती करतोय, राहुल गांधी काँग्रेस पक्षाचा. सर्व उमेदवारांना विनंती करतो, विधानसभेचे उमेदवार उभे राहतील, लोकसभेचे उमेदवार उभे राहतील. व्यासपीठावर सचिन पायलट साहेब, रमेश चेन्नीथला साहेब पुष्पहाराने स्वागत झालंय. यानंतर विचार मंचावर मी श्री यशपालजी भिंगे यांना विनंती करतो, विजय चव्हाण, यशपाल भिंगे, आनंद चव्हाण, श्याम दरक यांना विनंती करतो की त्यांनी काठी आणि घोंगडं देऊन माननीय राहुलजी गांधी यांचा सत्कार करावा. ताबडतोब कृपा करून, वेळ कमी आहे, लवकर या. माननीय राहुलजी गांधी यांचा सत्कार श्री यशपाल भिंगे, आनंद चव्हाण, विजय चव्हाण, श्याम दरक या सगळ्यांना विनंती करतो. रवींद्र चव्हाण, हनुमंतराव पाटील, मेनलताई खतगावकर, अब्दुल सत्तार भाई, आमचे सर्व उमेदवार या सर्वांना विनंती करतो या देशाच्या नेत्याचा आगळा वेगळा सत्कार काठीनं घोंगडं घेऊ द्या किरण मला बी जत्राला येऊ द्या किरण. राहुल गांधी! मान्य राहुलजी गांधी यांचा सत्कार संपन्न झालेला आहे. मान्य शिवसेनेचे नेते राष्ट्रवादीचे नेते मान्य सूर्यकांताताई पाटील माधवरावजी किन्हाळकर सर्वांची उपस्थिती तर लाभलेल्या मी यानंतर लोकसभेचे उमेदवार रवींद्र वसंतराव चव्हाण यांना विनंती करतो की त्यांनी प्रेम आहे. रवींद्र वसंतराव चव्हाण यांनी प्रास्ताविक पर आपलं भाषण रवींद्र वसंतराव चव्हाण.
आदरणीय मंच मंच पर विराजमान कांग्रेस पार्टी के लोकसभा में विपक्ष के नेता माननीय राहुल जी गांधी, उपस्थित सचिन जी पायलट, रमेश जी चन्नीतला साहब, उत्तम कुमार जी रेड्डी, मंच पर उपस्थित कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं महाविकास आघाड़ी के सभी सम्मानित नेतागण एवं कार्यकर्ता। सर्वप्रथम मैं रविंद्र वसंतराव चौहान नांदेड़ की उपस्थित महान जन समुदाय का श्री गोविंद गुरु गोविंद सिंह जी की पवित्र भूमि पर हृदय के अनंत कर गहराइयों के स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। प्रिय साथियों, मैं राहुल जी का एवं कांग्रेस के वरिष्ठ नेतृत्व का आभार मानता हूं, जिन्होंने हमें नांदेड़ लोकसभा जनता का सेवा करने का अवसर प्रदान किया। साथियों, सभी जानते हैं कि आज के कुछ महीने पहले नांदेड़ में नेतृत्व की, की कमी उस समय कांग्रेस के नांदेड़ के नांदेड़ में मजबूती देने के लिए स्वर्गीय वसंतराव जी चौहान ने नांदेड़ कांग्रेस का कमान अपने हाथों में लिया एवं नांदेड़ की महान जनता के आशीर्वाद से ऐतिहासिक जीत यहाँ हासिल की है। यह विश्वास दिलाया कि कोई आगे आए या जाए, नांदेड़ कांग्रेस का गढ़ था, है और हमेशा रहेगा। मगर साथियों, नीति के सामने आगे किसी की नहीं चलती है। आप सबको पता है 26 अगस्त को आपके चहेते सांसद वसंतराव जी चौहान समय के पर्दे के पीछे चले गए। समय बात होती है एवं इसी समय ने कांग्रेस पार्टी ने महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार में मुझे चुना। साथियों, आप सभी को मालूम है कि कांग्रेस पार्टी का नांदेड़ की जनता से विशेष लगाव है और कांग्रेस पार्टी जब भी सत्ता में रही है, नांदेड़ के विकास के लिए प्रतिबद्ध रही है। आदरणीय राहुल जी, हम आपको अवगत करना चाहते हैं कि हमारे लोकसभा क्षेत्र में अभी भी फंडामेंटल सुविधा का अभाव है। हमारे क्षेत्र में किसान अभी भी आत्महत्या कर रहे हैं, महिलाएं सुरक्षित नहीं है, युवाओं को हाथ को रोजगार नहीं है, एवं रे, रेलवे एयरलाइंस की कनेक्टिविटी अभी भी जरूरी है। राहुल जी, मैं आपके सामने पूरी जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूं, नांदेड़ जिले के सभी प्रश्न हल करने के लिए मैं प्रतिबद्ध प्रतिबद्ध रहूंगा एवं आपको भरोसे को कभी टूटने नहीं दूंगा। जाते जाते मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि महाराष्ट्र में हमेशा महा महाविकास आघाड़ी की सरकार लानी है, तो मैं सभी को सभी से आह्वान करना चाहता हूं कि 20 नवंबर को जो हमारे लोकसभा क्षेत्र और उसमें आने वाले सभी हमारे जिले के सभी महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार, इन्हीं सभी को आप भारी मा- वोटों से जीत के दे, इतना मैं आप सभी को आह्वान करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय संविधान।
राहुल गांधी एक बार ऐतिहासिक स्वागत करें और राहुल जी को स्वागत के लिए तैयार करें और ऐतिहासिक तालियों के साथ माननीय राहुल गांधी जी को हम बुलाते हैं कि आपके बीच में माननीय राहुल गांधी जी आए, तालियों के साथ खड़े होकर स्वागत करें माननीय राहुल गांधी साहब।
सर, मैं सभी उम्मीदवारों को सूचना देता हूं, विनंती करता हूं. या देशाचे नेते, भारताचे भावी पंतप्रधान माननीय राहुल गांधीजी, मी यांना पाचारण करतो की त्यांनी येऊन सभेला संबोधित करावं. राहुल गांधी.
रमेश रमेश चेन्निथला जी, सचिन पायलट जी, उत्तम रेड्डी जी, P Srinivas Reddy ji, B R Kadam ji, stage पे सीनियर नेता, हमारे प्यारे कार्यकर्ता, गठबंधन के प्यारे कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार. कैसे हैं आप लोग? कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का मूड कैसा है? सुनाई नहीं दे रहा भाई. ठीक है बब्बर शेर?
आप हमारा मैसेज जनता तक पहुंचाते हो और बाकी पार्टियां जो गठबंधन में हैं उनके भी कार्यकर्ता मैसेज पहुंचाते हैं। तो शुरुआत में विचारधारा से करना चाहता हूं। ये दो विचारधाराओं की लड़ाई है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी, इंडिया गठबंधन और दूसरी तरफ बीजेपी और आरएसएस। लड़ाई संविधान की है। अब मैंने सुना कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री ने कहा कि ये जो संविधान मैं अपने हाथों में पकड़ता हूं ये खाली है। तो मैं उनको कहना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जी, आप इस संविधान को समझे नहीं हो। इस संविधान में सिर्फ हिंदुस्तान की आवाज नहीं है, इस संविधान में अंबेडकर जी, गांधी जी, फूले जी, बिरसा मुंडा जी, नारायण गुरु जी, बसवना जी, बुद्ध भगवान जी, इन सब की आवाज है। और इसको आप खाली इसलिए कहते हो क्योंकि आपने अपनी जिंदगी में ये किताब कभी नहीं पढ़ी। क्योंकि अगर आपने ये किताब पढ़ी होती तो जो आप करते हो आप कभी नहीं करते। भाई और बहनों, ये नई किताब नहीं है। इसके अंदर जो सोच है वो हजारों साल पुरानी सोच है। और कहा जा सकता है कि हिंदुस्तान का इतिहास, हिंदुस्तान की हिस्ट्री, हिंदुस्तान की जनता की आत्मा इस किताब में है। और कांग्रेस पार्टी इस किताब की रक्षा कर रही है। हम सब मिलकर, हमारे कार्यकर्ता इस किताब की रक्षा करते हैं। और बीजेपी के लोग, आरएसएस के लोग सामने से नहीं कह सकते, मगर छुपकर बंद कमरों में अंबेडकर जी के संविधान को खत्म करने की कोशिश करते हैं। सामने नहीं आ सकते, क्योंकि जिस दिन उन्होंने सामने कह दिया कि हमारे संगठन का लक्ष्य संविधान को नष्ट करने का है, खत्म करने का है, उसी दिन हिंदुस्तान की जनता एक साथ उनके खिलाफ खड़ी हो जाएगी। तो ये छुप कर ये काम करते हैं। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन से हिंदुस्तान की संस्थाएं निकलती हैं, बनती हैं, चाहे वो हमारा शिक्षा का सिस्टम हो, स्वास्थ्य का सिस्टम हो, सारा का सारा इसी किताब से बनता है। महाराष्ट्र में पैसा आता है, आप जीएसटी देते हो, वो बढ़ता है, ये किताब करवाती है। विकास होता है, दलितों की रक्षा होती है, महिलाओं की रक्षा होती है, ये किताब करती है। और अगर गली गरीब लोगों को फायदा हुआ है, मनरेगा हो, भोजन का अधिकार हो, हरी क्रांति हो, सफेद क्रांति हो, इस किताब के बिना नहीं हो सकती थी। आप जानते हो इस देश में इस किताब से पहले क्या होता था। वोट मिलता है आपको, ये जो चुनाव हो रहा है इसी किताब के कारण हो रहा है। नरेंद्र मोदी जी ने 25 लोगों के 16 लाख करोड़ रुपए कर्जा माफ किया है। 25 लोगों का। हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोग हैं, उनका 16 लाख करोड़ रुपया कर्जा माफ किया है। इस किताब में कहीं नहीं लिखा, इस किताब में कहीं नहीं लिखा कि 25 लोगों का 16 लाख करोड़ रुपया कर्जा माफ होना चाहिए और किसानों का, मजदूरों का, गरीबों का एक रुपया नहीं माफ होना चाहिए। कहीं नहीं लिखा इसमें। आपकी सरकार छीनी गई, चोरी की गई। किसने चोरी की? आप क्या सोचते हो नरेंद्र मोदी जी का उसमें हाथ नहीं था क्या? उनके नेता ने अभी बोला है कि सरकार को गिराने की जो मीटिंग हुई थी उसमें अदानी जी बैठे थे। अदानी जी क्यों बैठे थे राजनीतिक मीटिंग में? क्योंकि वे धारावी चाहते हैं। एक लाख करोड़ रुपए का फायदा इस सरकार ने अदानी जी को दिलवाया है। किसकी जमीन? आपकी जमीन। किसकी जमीन? गरीबों की जमीन, मजदूरों की जमीन आपसे छीन कर ले जा रहे हैं। कहीं नहीं लिखा संविधान में, कहीं नहीं लिखा है कि आपकी जमीन छीनी जानी चाहिए। हम जमीन अधिकरण बिल लाए आपकी जमीन की रक्षा करने के लिए। तो नरेंद्र मोदी जी, बीजेपी के लोग बड़े बड़े भाषण देते हैं और फिर 24 घंटा इसको खत्म करने की कोशिश करते हैं। ये विचारधारा की लड़ाई है। एक तरफ संविधान, मोहब्बत, आदर, भाईचारा, दूसरी तरफ नफरत, हिंसा, अहंकार और इसको खत्म करने की कोशिश। यह लड़ाई चल रही है और इस लड़ाई में आप सब शामिल हो। चार हजार किलोमीटर हम चले, क्या जरूरत पड़ी, क्यों जरूरत पड़ी? यात्रा का नाम भारत जोड़ो यात्रा। एक ही नारा दिया हमने, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। ये जहां भी जाते हैं नफरत फैलाते हैं, एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ा देंगे। मणिपुर जाइए, जाके देखिए वहां क्या हुआ है। आज तक हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री मणिपुर नहीं जा सकते और ना गए। इतिहास में नहीं हुआ ऐसे कि हमारे प्रधानमंत्री एक प्रदेश में जो जल रहा है डेढ़ साल के लिए वहां गए नहीं। एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाएंगे, एक जात को दूसरी जात से लड़ाएंगे, बांटने का काम करेंगे और धन 20-25 लोगों के हवाले करेंगे। देश में बेरोजगारी है, महंगाई बढ़ती जा रही है, अदानी को अंबानी को कोई नुकसान नहीं हो रहा, उनका धन बढ़ता जा रहा है। एयरपोर्ट मिल गए, पोर्ट्स मिल गए, सड़कें मिल गई, अब धारावी दिया जा रहा है।
नुकसान आपका है, नुकसान सोयाबीन के किसान का है, नुकसान मजदूर का है, नुकसान बेरोजगार युवा का है। और आप लोग देखते रहते हो, आपके आंखों के सामने हो रहा है और आप देखते रहते हो। धारावी आपके आंखों के सामने छीनी जा रही है। एक लाख करोड़ रुपए, सत्तर हजार करोड़ रुपए में हमने हिंदुस्तान के हर एक किसान का कर्जा माफ कर दिया था। सत्तर हजार करोड़ रुपए में हिंदुस्तान के हर किसान का कर्जा माफ कर दिया। उतना पैसा अदानी को सिर्फ मुंबई में दिया जा रहा है। तो मैंने पार्लियामेंट में एक बात साफ कर दी। मैंने सवाल पूछा नरेंद्र मोदी से, नरेंद्र मोदी जी, आप जाति जनगणना क्यों नहीं कराना चाहते हो? पार्लियामेंट में उनके सामने पूछा मैंने। और आज मैं थोड़ा सा आपको जाति जनगणना के बारे में समझाना चाहता हूं। भाइयों और बहनों, देश में 15% दलित आबादी है, 8% आदिवासी हैं, 50% कम से कम पिछड़ा वर्ग है और 15% माइनॉरिटी है। कितना होता है? कितना बनता है? 15, 8, 50 और 15, कितना हुआ? कितना हुआ? ठीक है, ये है आपकी आबादी। अच्छा, सचमुच में पिछड़े कितने हैं किसी को नहीं मालूम। हम कहते हैं कि तकरीबन 50% है, मगर सच्चाई किसी को नहीं मालूम। ये हमारे मीडिया के मित्र हैं, इनको मैं मित्र कहता हूं, कहना पड़ता है। ये हमारे मित्र नहीं है, ये मोदी जी के मित्र हैं। आप मुझे एक बात बताओ, शाम को डिस्कशन चलेगा, देखिए मुस्कुरा रहे हैं, कह रहे हैं राहुल गांधी ने सही बात बोल दी। इनकी गलती नहीं है, इनको बेचारों को सैलरी लेनी है। तो इनका डिस्कशन होता है शाम को, बातचीत चलेगी, एंकर बोलेंगे राहुल गांधी ने ये बोला, नरेंद्र मोदी की फोटो दिखाएंगे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये जो सारे के सारे एंकर्स हैं, बड़े-बड़े पत्रकार हैं, इनमें कोई पिछड़े वर्ग का है? कोई दलित है? कोई आदिवासी है? बड़ी-बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो आप, अदानी की कंपनी की लिस्ट निकालो, उनके सीनियर मैनेजर्स की लिस्ट निकालो।
200 सबसे बड़ी कंपनियों के मालिकों के नाम लो, मैंने किया है, और नाम में मुझे एक पिछड़े वर्ग का व्यक्ति दिखा दो, लिस्ट में एक पिछड़े वर्ग का व्यक्ति का नाम दिखा दो, एक दलित का नाम दिखा दो, एक आदिवासी का नाम दिखा दो, है ही नहीं। ना मीडिया में हो आप, ना कॉर्पोरेट इंडिया में हो, ना प्राइवेट अस्पताल आपके, ना प्राइवेट यूनिवर्सिटी कॉलेजेस आपके, ब्यूरोक्रेसी में आपके कोई नहीं। नब्बे लोग हिंदुस्तान का बजट बांटते हैं, आईएएस अफसर हैं। मैंने उनकी लिस्ट निकाली, मैंने कहा देखता हूं भैया इनमें से कितने दलित, कितने आदिवासी, कितने पिछड़े। ये हिंदुस्तान का पूरा बजट बांटते हैं। जो आप पैसा जीएसटी में देते हो, जेब से निकालकर शर्ट खरीदते हो जीएसटी, पैंट खरीदते हो जीएसटी, मोबाइल फोन खरीदा जीएसटी, जितनी जीएसटी अदानी देता है उतनी आप देते हो। अगर आप शर्ट में 18 परसेंट देते हो तो अदानी भी 18 परसेंट देता है, वो अरबपति है, मगर जीएसटी एक ही देते हो। वो पैसा जाता है हिंदुस्तान की सरकार के पास, बढ़ता है। कौन बांटते हैं मक्खन? कौन बांटते हैं? नब्बे अफसर बांटते हैं। भाई और बहनों, मैंने लिस्ट निकाली, नब्बे में से ओबीसी कितने, दलित कितने, आदिवासी कितने, मैं बताता हूं। नब्बे में से एक आदिवासी है, और अगर सौ रुपए बंटते हैं बजट में तो आदिवासी अफसर दस पैसे बांटते हैं। आठ परसेंट आबादी, सौ रुपए में से दस पैसे भागीदारी। दलित है पंद्रह परसेंट, भागीदारी होनी चाहिए पंद्रह परसेंट। बजट बढ़ता है, दलित अफसर तीन है, सौ रुपए में से एक रुपया उनका। दलित अफसर सौ रुपए में से एक रुपया बांटता है। आबादी पंद्रह परसेंट, भागीदारी होनी चाहिए पंद्रह परसेंट, सौ रुपए में से एक रुपया, एक परसेंट। और हमारे पिछड़े भाई जो हैं पचास परसेंट उनकी आबादी है, पता नहीं शायद पचास है, पचपन हो, साठ भी हो सकती है। उनके तीन अफसर बैठा रखे हैं, और जिनकी पचास परसेंट आबादी है, पचास परसेंट आबादी है, सौ रुपए में से पांच रुपए उनके, सौ रुपए में से पांच रुपए उनके। आबादी पचास परसेंट से कम नहीं है, भागीदारी पांच सौ में से। तो अगर आप दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों को जोड़ दें तो सौ रुपए में से छह रुपए दस पैसे आपके।
बात समझिए, आबादी आपकी 90 परसेंट, भागीदारी आपकी सौ रुपए में से छह, सौ रुपए में से छह रुपए दस पैसे, और सारा का सारा पैसा, सारा का सारा फायदा उन्हीं पंद्रह बीस लोगों को जाता है, आपके जेब से निकलता है, आपको शायद पता भी नहीं लगता। किसान खेती करता है, खून पसीना दे देता है, फिर जाकर बच्चे के लिए टी शर्ट खरीदता है। शायद उसे यह भी नहीं मालूम कि जितना टैक्स वो दे रहा है उतना ही टैक्स अदानी उसी टी शर्ट के लिए अपने बच्चे को अगर खरीदता, अपने बच्चे के लिए खरीदता तो उसी उतना ही टैक्स वो दे रहा है। वो अरबपति है, उसके लाखों करोड़ रुपए माफ हो रहे हैं, उसको धारा भी दी जा रही है, मगर टी शर्ट खरीदेगा अपने बच्चे के लिए तो जितना टैक्स हिंदुस्तान का सबसे गरीब किसान देगा उतनी टैक्स वो देगा। क्या मतलब है इसका? कहीं नहीं लिखा इसमें। इसमें लिखा है सब समान है। इसमें लिखा है कि अगर अरबपतियों का कर्जा माफ होगा तो किसानों का भी कर्जा माफ होना चाहिए। तो यह फर्क है। काम वो पंद्रह बीस लोगों के लिए करते हैं। अच्छा, महाराष्ट्र की सरकार चला रहे हैं, सुना है मैंने, सुना है महाराष्ट्र की सरकार चल रही है, तो मुझे आप बताइए, अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो वेदांता फॉक्सकॉन का जो सेमीकंडक्टर प्लांट है, डेढ़ लाख करोड़ रुपए का प्लांट, लाखों रोजगार देने वाला प्लांट, महाराष्ट्र से गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो टाटा एयरबस हवाई जहाज मैन्युफैक्चरिंग प्लांट एक दशमलव एट आठ लाख करोड़ रुपए का प्लांट, जिससे दस हजार, दस हजार युवाओं को रोजगार मिलता, वो गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो जो आईफोन बनाने का प्लांट था जो यहां आया था दो लाख करोड़ रुपए का, पिचहत्तर हजार युवाओं को रोजगार देने वाला, वो गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो बल्क ड्रग पार्क तीन हजार करोड़ रुपए का, जो अस्सी हजार महाराष्ट्र के युवाओं को रोजगार देता, वो गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो गेल का जो पेट्रोलियम प्रोजेक्ट था साठ हजार करोड़ रुपए का, इक्कीस हजार युवाओं को रोजगार देने वाला प्रोजेक्ट, वो गुजरात कैसे चला गया?
आपने क्या गलती की है कि आपके सारे के सारे प्रोजेक्ट, सारे के सारे रोजगार दूसरे प्रदेशों में जा रहे हैं? आप में क्या कमी है? क्या आप ये काम नहीं कर सकते? आप कुछ भी कर सकते हो, आप में क्षमता है, आप में एनर्जी है, आप में कैपेबिलिटी है, मगर आपके सारे के सारे प्रोजेक्ट्स यहां से छीन कर एक के बाद एक, एक के बाद एक दूसरे स्टेट में जा रहे हैं। धारावी को अदानी जी के हवाले कर दिया। सरकार आपकी नहीं है, सरकार महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की नहीं है, सरकार महाराष्ट्र के युवाओं की नहीं है, सरकार अदानी की है। उसने खरीदी है आपकी सरकार, एमएलए खरीदवाए हैं, मीटिंग में बैठा, यह सच्चाई है। तो हमने मन बना लिया है, अगर वो अरबपतियों को पैसा दे सकते हैं तो इंडिया गठबंधन की सरकार महाराष्ट्र के किसानों को, युवाओं को, मजदूरों को पैसा दे सकती है। हमें मालूम है कैसे करना है। तो सरकार आने के एकदम बाद महिलाओं से कहना चाहता हूं, शुरुआत आपसे होगी। पहले तारीख हर महीना आपके बैंक अकाउंट में खटाखट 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 तीन हजार रुपए अंदर, तीन हजार रुपए अंदर। दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में आप उठोगी, सुबह उठोगी, बैंक अकाउंट देखोगी, चेक करोगी, तीन हजार रुपए अंदर। और उसके बाद अगर आप दुकान जाना चाहती हो बस में, तो जब आप बस के अंदर जाएंगे आपको पता लगेगा कि इंडिया गठबंधन की सरकार ने आपका बस टिकट फ्री में कर दिया है और आपको पूरे महाराष्ट्र में घूमने के लिए एक रुपया नहीं देना पड़ेगा। बस में आप फ्री में घूमेंगी और हर सुबह तीन हजार रुपए आपके बैंक अकाउंट में मिलेगा हर, हर महीने। अब हमारे किसान भाई कहेंगे, राहुल जी ये क्या किया आपने, आपने महिलाओं का बस टिकट फ्री कर दिया और उनके बैंक अकाउंट में तीन हजार रुपए हर महीने डाल रहे हो, हमारा क्या होगा? मैं आपको बताता हूं, महाराष्ट्र के किसानों का तीन लाख रुपए तक का कर्जा माफ होगा।
और यहां हमारे सोयाबीन के किसान हैं, बाकी महाराष्ट्र में कपास, धान के किसान हैं। आपको सही एमएसपी मिलेगी, सही दाम मिलेगा आपकी मेहनत के लिए। कास्ट सेंसस की मैंने बात की, जाति जनगणना से यह पता लग जाएगा दलित कितने, आदिवासी कितने, पिछड़े कितने, भागीदारी कितनी है, पता लग जाएगी। हर संस्था में हम पता लगाएंगे दलित कितने, आदिवासी कितने, पिछड़े कितने, और आपको पता लग जाएगा आपकी भागीदारी कितनी है। पार्लियामेंट मैंने साफ बोल दिया, महाराष्ट्र में भी कराएंगे, पार्लियामेंट में नेशनल सेंसस कराएंगे, कास्ट सेंसस। मैंने मोदी जी के सामने बोला, मोदी जी अगर आप नहीं करोगे तो हम जाति जनगणना लोकसभा में, राज्यसभा में करा के दिखाएंगे। और ये जो 50 परसेंट की दीवार बना रखी है कि रिजर्वेशन 50 परसेंट से ज्यादा नहीं होगा, इस दीवार को भी लोकसभा में, राज्यसभा में कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन तोड़ के परे करेगी। कैसे नहीं होगा 50 परसेंट से ज्यादा रिजर्वेशन? हम करवा के दिखाएंगे 50 परसेंट से ज्यादा रिजर्वेशन। आपकी आबादी 90 परसेंट है, भागीदारी भी होनी चाहिए। गरीब लोगों को सबसे ज्यादा कष्ट स्वास्थ्य के कारण होता है। चोट लग जाती है, दिल का दौरा हो जाता है, किसी को कैंसर हो जाता है, किडनी की बीमारी हो जाती है, लिवर की बीमारी हो जाती है। आप प्राइवेट अस्पताल में जाते हो, वही 20-25 अरबपतियों के प्राइवेट अस्पताल में आपसे लाखों रुपए लिया जाता है। टेस्ट होते हैं, एमआरआई होता है, अस्पताल के बाहर आते हो, बिल देखते हो, लाखों रुपए निकल जाते हैं जेब से। इसीलिए हमारी सरकार, कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन की सरकार, महाराष्ट्र के गरीब लोगों को 25 लाख रुपए तक का हेल्थ इंश्योरेंस देने जा रही है। आप बीमार हो गए, गरीब से गरीब किसान, बेरोजगार युवा, गरीब से गरीब मजदूर बीमार होगा, आप अस्पताल में जाओगे, स्टेंट लगवाओगे, वाल्व बदलोगे, ट्रांसप्लांट कराओगे, 25 लाख रुपए सरकार आपको इलाज के लिए देगी।
तो जो आपको कर्ज लेना पड़ता है, वो आपको नहीं लेना पड़े। हमारी सरकार गरीबों की सरकार है, अदानी अंबानी की सरकार नहीं होगी। और ये सोच रहे हैं कि धारावी फ्री में ऐसे ही ये अदानी जी को मिल जाएगा। इनको मालूम नहीं कि महाराष्ट्र की जनता, कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी यहाँ इस साइड खड़े हुए हैं, ऐसे नहीं मिलने वाला। ये महाराष्ट्र के गरीब लोगों की जमीन है, उनकी मेहनत की जमीन है। हम जमीन अधिकरण बिल लाए थे, हम किसानों की, गरीबों की रक्षा करते हैं, इसीलिए पूरा का पूरा सपोर्ट नरेंद्र मोदी जी को दिया जा रहा है। दोस्ती है उनकी। सरकार आपकी इसलिए गिराई गई। अदानी जी मीटिंग में बैठे थे, साफ बोला है, क्यों बैठे थे मीटिंग में? धारावी एक लाख करोड़ रुपए के लिए बैठे थे मीटिंग में। आपकी जमीन, आपका भविष्य और युवाओं के लिए जो नरेंद्र मोदी जी ने बेरोजगारी फैला रखी है सब जगह, स्मॉल मीडियम इंडस्ट्री बंद कर दी, किसानों को सही पैसा नहीं देते, सही दाम नहीं देते, जीएसटी, गलत जीएसटी लागू कर दी, नोटबंदी लागू कर दिया। ये हथियार हैं। आप ये मत सोचिए कि ये योजनाएं हैं, ये छोटे व्यापारियों को मारने के हथियार हैं, ये किसानों को मारने के हथियार हैं। तो रोजगार पैदा ही नहीं होता। तो इसीलिए हमने कहा है कि ढाई लाख सरकारी नौकरियां जो महाराष्ट्र की सरकार ने आपको नहीं दी हैं, वो हम चुनाव जीतते ही ढाई लाख नौकरियां महाराष्ट्र के युवाओं को दे देंगे। हर जात को, गरीब से गरीब लोगों को। और चार हजार रुपए हर महीने अलाउंस जो हमारे बेरोजगार युवा हैं उनको उस दिन तक मिलेगा जब तक वो बेरोजगार हैं। भाइयों और बहनों, जो मैंने शुरुआत में बात बोली थी, लड़ाई अंबेडकर जी के संविधान को बचाने की है। फूले जी, नारायण गुरु जी, शिवाजी महाराज, महात्मा गांधी, बुद्ध भगवान, इनकी सोच की रक्षा की लड़ाई है। आप जानते हो कि आरएसएस की सोच इन सब के खिलाफ है।
आप जानते हो कि आरएसएस इसको खत्म करना चाहती है। हर गरीब व्यक्ति जानता है कि आरएसएस इसको खत्म करना चाहते हैं। उनके नेता ने कहा है कि ये तो खाली है, ये देखो, ये देखो खाली है, देखो ये देखो खाली है। उनके नेता कहते हैं कि ये खाली है, ये खाली नहीं है, इसमें हिंदुस्तान की हिस्ट्री है, हिंदुस्तान के महापुरुषों की सोच है। ये है ये किताब, और इसको ये खत्म करने, करना चाह रहे हैं, हम इसको कभी खत्म होने नहीं देंगे, सवाल नहीं उठता। तो ये मैं आपसे कहना चाहता था। आप दूर दूर से आए, कष्ट उठाया आपने, इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करता हूं। नमस्कार, जय महाराष्ट्र, जय हिंद।